हैलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका डिलीशियस वूड किचिन में आज मैं बनाने जा रही हूं भटूरा और यह बनाओंगी ब्रेट से यह बटूरा खाने में बहुत ही क्रंची और बहुत ही टेस्टी होता है तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडि करके यूज करेंगे मेजर करने के लिए मैं यहां पे कटोरी यूज करेंगे तो एक कटोरी मैदा लिया है मैंने आदा कटोरी सूजी ले रही हूं और सेम कटोरी से एक कटोरी दही लिया है मैंने यह तीनों मैंने सेम कटोरी से मेजर किया है आदा छुटा चमच नमक यूज क बनाना भटुरा सबसे पहले को घृंड कर लोंगी तो इसके लिए मै ब्रेट को तोड़ के ग्राइंड़ में Add कर रही हूं तो यहां पर सारी ब्रेट को मैंने तोड़ दिया और अब हम इनको घृंड कर लेते हैं तो ब्रेट जो है वो ग्राइंड हो गई है तो देखें कितने अच्छे से इसका पाउडर सा बन गया बिलकुल आटे जैसी कंसिस्टेंसी आ गई इसकी तो इसको एक बड़े बावल में मैंने निकाल लिया और अब इसमें एड़ करेंगे एक काटोरी मैदा आधा काटोरी सूजी आधा चोटा चमज बेकिंग पाउडर एक चोटा चमज चीनी तो जो सारे ड्रा इंग्रीडियंट्स है उनको मैंने डाल दिया और यहां पर आट करेंगे आधा चोटा चमज नमक या फिन नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते अब इन सारे ड्रा इंग्रेडियंट्स को अच्छे से मिक्स कर देंगे तो जो अब हम इसमें आट करेंगे दही तो यहां पर मैं 1 गटूरी दही यूज़ चरहां और इसकी हेल्प से ही हम एक मुलायम सा आटा लगा के तयार कर लेंगे तो यहां पर मुझे अलग से पानी नहीं करना पड़ा है लेकिन अगर आपका आटा हार्ड हो रहा है तो आप इसमें पानी एक कर सकते हैं क्योंकि हमें भटूरे के लिए जो आटा लगाके तयार करना है वो थोड़ा सा मुलायम लगाके तयार करना है तो देखें मैं यहां पर उसी दही की हेल्प से आटे को आटे पर बराबर से मिक्स कर दूंगी और इस आटे को मैं 30 मिनट के लिए किनारे रख दूंगी कपड़े से ढके 30 मिनट के लिए किनारे रख दूंगी तो 30 मिनट हो चुके हैं अब चलते हैं भटूरा बनानाना स्टार्ट करते हैं क्योंकि जो आटा है वो अच्छे से एक अपने अकॉर्डिंग भटूरे को लंबा या गोल बेल सकते हैं तो यहाँ पे देखें मैंने भटूरे को थोड़ा सा गोल बेला है बहुत आसानी से भटूरे बिल जाते हैं तो देखें यहाँ पे हमारा एक भटूरा तयार है तो चलते हैं कडाही की और तेल हमने गरम करने क सेकh लेंगे और दोनों साइट थे पलट-पलट के light brown होने तक हम बतूरे को सेकh लेंगे और जो है वो हम medium राखेंगे तो जो भटूरा है वो हमारा से खैया है तो ऐसे ही हम सारे बटूरे बना लेंगे तो इन बनर को हम गर्मा गर्म छोले के साथ सर्फ करेंगे तो ये बटूरे थोड़े से ओईली होते हैं आप इनी किछन नापकिन पर निकाल लेजे और सर्फ कीजिए छोलो के साथ तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर और चानल को सब्सक्राइ करेंगे तो में एड़ी को लेवा वीडियो कि अगर खो प्रूरे अगर प्रूरे लेगा तो को लेगा हैं तो ये खबात आपकी को अगर रह दगते हैं पूरे तो इने